दोस्तों, ऐसे द्रव जो वाष्प बनाते वाष्पशील द्रव कहलाते। हमारे सामने दो वाष्पशील द्रव हैं और इन दोनों द्रवों की सतह पर इनकी वाष्प उपस्थित है। वाष्प के कण द्रव की सतह से टकराते और इस टक्कर में सतह पर बल लगाते, मतलब दाब लगाते। द्रव की सतह पर वाष्प के द्वारा लगने वाला दाब वाष्प दाब कहलाता है। यहाँ पर दोनों द्रव अलग-अलग है, मतलब दोनों द्रव शुद्ध अवस्था में, और जब द्रव शुद्ध अवस्था में होता है तो उसका वाष्प दाब पी जीरो मतलब पी नॉट से दर्शाते हैं। द्रव ए का वाष्प दाब पी ए जीरो, द्रव बी का वाष्प दाब पी बी जीरो होगा। यह शुद्ध अवस्था में द्रव ए का वाष्प दाब है और यह शुद्ध अवस्था में द्रव बी का वाष्प दाब है। दोस्तों, अब हम इन दोनों द्रवों को मिलाकर विलयन बनाते हैं। विलयन की सतह पर दोनों द्रवों की वाष्प उपस्थित है। द्रव ए का वाष्प दाब पी ए और द्रव बी का वाष्प दाब पी बी मान लेते हैं। दोस्तों, इस वाष्प दाब को आंशिक वाष्प दाब कहते हैं। द्रव ए का आंशिक वाष्प दाब पी ए और द्रव बी का आंशिक वाष्प दाब पी बी होता है। जब दोनों द्रव अलग-अलग होते तो इनका वाष्प दाब पी ए जीरो और पी बी जीरो से दर्शाते, और जब दोनों द्रवों को मिलाकर विलयन बनाते तो प्रत्येक द्रव का वाष्प दाब आंशिक वाष्प दाब कहलाता है। दोस्तों, किसी एक द्रव का वाष्प दाब अधिक कब हो सकता है? जब उस द्रव की मात्रा विलयन में अधिक होती, क्योंकि जब द्रव की मात्रा अधिक होगी तो उसकी वाष्प अधिक होगी और उसका वाष्प दाब अधिक होगा। यहाँ पर द्रवों की मात्रा को मोल अंश के रूप में लिया जाता है। मोल अंश को एक्स से प्रदर्शित करते हैं। तो द्रव ए का मोल अंश जो इस विलयन में उपस्थित है एक्स ए मान लेते हैं, और द्रव बी का मोल अंश जो इस विलयन के अंदर उपस्थित है एक्स बी मान लेते हैं। राउल्ट के अनुसार जब किसी द्रव का मोल अंश अधिक होता है तो उसका वाष्प दाब भी अधिक होता है। किसी वाष्पशील घटक का वाष्प दाब उसके मोल अंश के समानुपाती होता है।
द्रव ए का वाष्प दाब उसके मोल अंश के समानुपाती होगा और द्रव बी का वाष्प दाब उसके मोल अंश के समानुपाती होगा। जब हम इसको हटाते तो यहाँ पर एक स्थिरांक आता है। दोस्तों, यहाँ पर पी ए जीरो और पी बी जीरो स्थिरांक है और इस स्थिरांक को शुद्ध घटक का वाष्प दाब कहते हैं। जब दोनों द्रव शुद्ध अवस्था में होते तो उनके वाष्प दाब यहाँ पर स्थिरांक के रूप में होते हैं। यहाँ पर द्रव ए को विलायक मान लेते हैं और द्रव बी को विलय मान लेते हैं। विलयन का कुल वाष्प दाब पी मान लेते हैं तो विलयन का कुल वाष्प दाब किसके बराबर होगा? इन दोनों द्रवों के वाष्प दाब के योग के बराबर होगा। इन दोनों का मान यहाँ से रखते हैं तो हमें विलयन का कुल वाष्प दाब प्राप्त होता है। दोस्तों, राउल्ट के नियम के आधार पर विलयन दो प्रकार के होते हैं। वह विलयन जो राउल्ट के नियम का पालन करता है, मतलब राउल्ट के नियम को फॉलो करता है, उस विलयन को आदर्श विलयन कहते हैं। परंतु वह विलयन जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता उसे अनादर्श विलयन कहते हैं। आदर्श विलयन में ए का वाष्प दाब P A zero X A के बराबर होता है, बी का वाष्प दाब P B zero X B के बराबर होता है। इसका मतलब यह विलयन राउल्ट के नियम का पालन करता है, परंतु इस विलयन का वाष्प दाब मतलब दोनों वाष्पशील द्रवों का वाष्प दाब राउल्ट के नियम के अनुसार नहीं होता। ए का वाष्प दाब इसके बराबर नहीं होता और बी का वाष्प दाब इसके बराबर प्राप्त नहीं होता। दोनों द्रवों का वाष्प दाब अधिक होता है या कम होता है, परंतु राउल्ट के नियम से प्राप्त वाष्प दाब के बराबर नहीं होता। जब दोनों द्रवों का वाष्प दाब राउल्ट के नियम से अधिक प्राप्त होता है तो इसे धनात्मक विचलन कहते हैं और कम प्राप्त होता है तो इसे ऋणात्मक विचलन कहते हैं।
दोस्तों, आपके सामने दो द्रव हैं, द्रव ए को विलायक के रूप में और द्रव बी को विलेय के रूप में लेते हैं। अब हम इन दोनों द्रवों को मिलाकर विलयन बनाते हैं। यहाँ पर इस विलयन की सांद्रता एक मोल प्रति लीटर, दो मोल प्रति लीटर, तीन मोल प्रति लीटर कुछ भी हो सकती। और विलयन का तापमान 10 degree Celsius, 20 degree Celsius, 30 degree Celsius कुछ भी हो सकता है। विलयन की सांद्रता और विलयन का तापमान कुछ भी हो सकता है। विलयन की सभी सांद्रताओं पर और सभी तापमान पर यह विलयन राउल्ट के नियम का पालन करता है। ऐसे विलयन को आदर्श विलयन कहते हैं। दोस्तों, विलायक का आयतन पाँच मिलीलीटर मान लेते हैं और विलेय का आयतन दो मिलीलीटर मान लेते हैं। विलायक और विलेय का कुल आयतन कितना होगा? सात मिलीलीटर। जब हम इन दोनों द्रवों को मिलाकर विलयन बनाते हैं और इस विलयन का आयतन चेक करते हैं तो विलयन का आयतन सात मिलीलीटर प्राप्त होता है। विलयन को बनाने से पहले विलेय और विलायक का कुल आयतन सात मिलीलीटर था। यह आयतन प्रारंभिक आयतन है और विलयन बनाने के बाद इस विलयन का आयतन सात मिलीलीटर होता है। यह अंतिम आयतन है। जब हम अंतिम आयतन में से प्रारंभिक आयतन को घटाते तो आयतन में परिवर्तन डेल्टा वी जीरो प्राप्त होता है, क्योंकि अंतिम आयतन सात मिलीलीटर है और प्रारंभिक आयतन सात मिलीलीटर है। और आदर्श विलयन के आयतन में परिवर्तन जीरो होता है, मतलब आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। दोस्तों, अब हम विलयन की एंथैल्पी में परिवर्तन को चेक करते हैं। एंथैल्पी का मतलब है ऊर्जा। जब हम दो पदार्थों को मिलाकर मिश्रण बनाते मतलब विलयन बनाते तो ऊर्जा बाहर निकलती या ऊर्जा का अवशोषण होता है। परंतु जब आदर्श विलयन बनाते तो विलयन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि आदर्श विलयन बनाते समय न तो ऊर्जा बाहर निकलती और न ऊर्जा का अवशोषण होता है, मतलब विलयन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो यहाँ पर डेल्टा एच का मान जीरो होगा। और दोस्तों, इस विलयन में उपस्थित दोनों द्रवों का वाष्प दाब राउल्ट के नियम से प्राप्त वाष्प दाब के बराबर होगा। और विलयन का कुल वाष्प दाब इन दोनों के योग के बराबर होगा। दोस्तों, आदर्श विलयन के आयतन में परिवर्तन शून्य होता है, एंथैल्पी में परिवर्तन शून्य होता है और यह विलयन राउल्ट के नियम का पालन करता है। इसका कारण क्या है? तो चलिए इसके कारण को समझते हैं। दोस्तों, विलायक के अंदर विलायक के कण होते हैं और विलय के अंदर विलय के कण होते हैं। दोस्तों, पदार्थों के अंदर उपस्थित कणों के बीच आकर्षण बल लगते हैं। इन आकर्षण बलों को अंतराण्विक आकर्षण बल कहते हैं या वांडरवाल्स बल कहते हैं। विलायक में विलायक के कणों के बीच के आकर्षण को इस तरह से दर्शाते हैं और इसे विलायक विलायक आकर्षण कहते हैं और विलय के कणों के बीच के आकर्षण को इस तरह से दर्शाते हैं और इसे विलय विलय आकर्षण कहते हैं। जब हम इन दोनों को मिलाकर विलयन बनाते हैं तो विलयन में दोनों द्रवों के, दोनों पदार्थों के कण उपस्थित होते हैं। तो यहाँ पर एक नया आकर्षण बल उत्पन्न होता है। विलय के कण और विलायक के कणों के बीच के आकर्षण को इस तरह से दर्शाते हैं, इसे विलय विलायक आकर्षण कहते हैं। माना इन दोनों आकर्षण बलों का मान 10 और 10 है और इस आकर्षण बल का मान 20 है। विलयन को बनाने से पहले विलय विलय और विलायक विलायक आकर्षण बलों का कुल मान 10 और 10 20 होता है और विलयन बनाने के बाद विलय और विलायक के कणों के बीच के आकर्षण बलों का मान 20 होता है। मतलब ये दोनों बल बराबर होते हैं। दोस्तों, इस कारण यह आदर्श विलयन है। विलय विलायक आकर्षण बलों का मान विलायक विलायक आकर्षण और विलय विलय आकर्षण बलों के टोटल के बराबर होता है, मतलब योग के बराबर होता है। दोस्तों, अनादर्श विलयन में क्या होता है? अनादर्श विलयन में विलय विलायक आकर्षण बलों का मान या तो कम होता है या अधिक होता है, परंतु इसके बराबर नहीं होता है। इस कारण अनादर्श विलयन राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता। दोस्तों, जब दो द्रवों के गुण समान होते हैं, मतलब उनके भौतिक और रासायनिक गुण समान होते हैं, तो उन द्रवों को मिलाने पर आदर्श विलयन बनता है। जैसे मेथेनॉल और एथेनॉल को मिलाने पर आदर्श विलयन बनता है। कार्बन टेट्राक्लोराइड और सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, इन द्रवों को मिलाने पर आदर्श विलयन बनता है। दोस्तों, यहाँ पर एक बात नजर आती, इन दोनों में क्रियात्मक समूह समान है तो इनके गुण समान है। इन दोनों में कार्बन और सिलिकॉन है और कार्बन और सिलिकॉन आवर्त सारणी के एक वर्ग में उपस्थित होते हैं, एक ही समूह के तत्व हैं और एक समूह के तत्वों के गुण समान होते हैं, तो इन दोनों पदार्थों के गुण समान होंगे। इसी तरह ब्रोमीन और क्लोरीन दोनों हैलोजन तत्व हैं और ये दोनों आवर्त सारणी के एक समूह में आते हैं और एक समूह में उपस्थित तत्वों के गुण समान होते हैं। दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछता हूँ एथिल ब्रोमाइड और एथिल क्लोराइड, इन दोनों को मिलाने पर क्या आदर्श विलयन बनता है? तो आपका जवाब बिल्कुल सही है। इन दोनों को मिलाने पर आदर्श विलयन बनता है क्योंकि इन दोनों पदार्थों के गुण समान होते हैं। इन दोनों में एथिल समूह उपस्थित है और इन दोनों में हैलोजन उपस्थित है। दोस्तों, वह विलयन जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता अनादर्श विलयन कहलाता है। जब हम अनादर्श विलयन का वाष्प दाब पता करते, दोनों द्रवों का वाष्प दाब पता करते, तो इनका वाष्प दाब राउल्ट के नियम से प्राप्त वाष्प दाब के बराबर नहीं होता है, मतलब ये राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते और अनादर्श विलयन के आयतन में परिवर्तन हो जाता है। इनके आयतन में परिवर्तन जीरो के बराबर नहीं होता, इनकी एंथैल्पी में परिवर्तन हो जाता है और एंथैल्पी में परिवर्तन शून्य के बराबर नहीं होता है। और विलय विलायक आकर्षण बलों का मान, विलय विलय आकर्षण और विलायक विलायक आकर्षण बलों के योग के बराबर नहीं होता है।
दोस्तों, ऐसा विलयन अनादर्श विलयन कहलाता है। जब दोनों द्रवों का वाष्प दाब राउल्ट के नियम के वाष्प दाब से, मतलब इन दोनों से अधिक प्राप्त होता है और आयतन में परिवर्तन धनात्मक होता है, मतलब आयतन में वृद्धि होती। धनात्मक का मतलब है विलयन का आयतन अधिक हो जाता है और विलयन की ऊर्जा अधिक हो जाती, मतलब एंथैल्पी में परिवर्तन धनात्मक होता है, विलयन की एंथैल्पी में वृद्धि होती। तो दोस्तों, इसे राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन कहते हैं और धनात्मक विचलन का कारण है विलय विलायक आकर्षण बलों का मान कम होता है, ये बल दुर्बल होते हैं, जबकि विलय विलय और विलायक विलायक आकर्षण बल प्रबल होते हैं, इनका मान अधिक होता है। चलिए इस बात को मैं उदाहरण के द्वारा समझाता हूँ। दोस्तों, धनात्मक विचलन को समझने के लिए हम एथेनॉल और जल के विलयन का उदाहरण लेते हैं। जल का एक अकेला अणु चार हाइड्रोजन बंध बनाता है। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन बंध कैसे बनता है। वे सभी अणु जिनमें हाइड्रोजन परमाणु फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इन तीनों में से किसी एक तत्व के साथ जुड़ा होता है, उन अणुओं के बीच में हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। इन तत्वों की विद्युत ऋणता सबसे अधिक होती है। इनकी विद्युत ऋणता का क्रम इस तरह से होता है। फ्लोरीन की विद्युत ऋणता सर्वाधिक होती है और इन तत्वों के साथ जब हाइड्रोजन परमाणु जुड़ा होता है तो ऐसे अणुओं के बीच में हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। यहाँ पर जल के अंदर हाइड्रोजन परमाणु ऑक्सीजन के साथ जुड़ा है तो सभी जल के अणुओं के बीच में हाइड्रोजन बंध होता है। हाइड्रोजन बंध सभी अंतराण्विक बलों में प्रबल होता है। हाइड्रोजन बंध की मात्रा अधिक भी हो सकती है, कम भी हो सकती है। जल का एक अकेला अणु चार हाइड्रोजन बंध बनाता है। यह ऑक्सीजन जल के इस अणु के हाइड्रोजन को आकर्षित करती और दोनों हाइड्रोजन जल के दूसरे अणुओं के ऑक्सीजन परमाणु को आकर्षित करते हैं। तो वन टू थ्री फोर, जल का एक अणु चार हाइड्रोजन बंध बनाता है। मतलब यहाँ पर जल के अणुओं के बीच में हाइड्रोजन बंध बहुत ही अधिक प्रबल है। अब हम एथेनॉल की बात करते हैं तो एथेनॉल का एक अकेला अणु दो हाइड्रोजन बंध बनाता है।
ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता हाइड्रोजन से अधिक होती है, तो ऑक्सीजन ऋणावेशित होती है और हाइड्रोजन धनावेशित होता है। और यह ऋणावेशित ऑक्सीजन दूसरे अणु के धनावेशित हाइड्रोजन को आकर्षित करती और इस तरह से एथेनॉल का एक अणु दो हाइड्रोजन बंध बनाता है। तो जल की तुलना में एथेनॉल के अंदर हाइड्रोजन बंध की मात्रा कम होती। दोस्तों, अब हम इन दोनों को मिलाकर विलयन बनाते हैं। जल के अणुओं के बीच में एथेनॉल के अणु आ जाते हैं। जल की ऑक्सीजन एथेनॉल के हाइड्रोजन को आकर्षित करती और एथेनॉल की ऑक्सीजन जल के हाइड्रोजन को आकर्षित करती और इस तरह से इन सभी अणुओं के बीच में हाइड्रोजन बंध बनता है। परंतु यहाँ पर बनने वाला हाइड्रोजन बंध दुर्बल होता है, क्योंकि एथेनॉल के अणु में एथिल समूह होता है। दोस्तों, यह जल प्रतिकर्षी समूह है। मैथिल, एथिल सभी एल्किल समूह जल प्रतिकर्षी होते हैं, मतलब जल को प्रतिकर्षित करते हैं, जल से दूर भागते हैं। तो यह जल प्रतिकर्षी समूह जल के इस अणु को प्रतिकर्षित करता है, धक्का देता है और इस अणु को प्रतिकर्षित करता है। इस प्रतिकर्षण के कारण यह हाइड्रोजन बंध दुर्बल हो जाता है, मतलब विलय और विलायक के अणुओं के बीच का आकर्षण बल कमजोर होता है। और दोस्तों, जब आकर्षण कमजोर होता है तो आसानी से टूट जाता है और विलायक और विलय के अणु सरलता से विलयन के अंदर से बाहर निकल जाते हैं। जल के अणु बाहर निकल जाते हैं, एथेनॉल के अणु बाहर निकल जाते हैं। तो विलयन की सतह पर इन दोनों प्रकार के अणुओं की सांद्रता अधिक होती। इन दोनों द्रवों की वाष्प की मात्रा विलयन की सतह पर अधिक होती और जब वाष्प की मात्रा अधिक होती है तो वाष्प इस विलयन की सतह से टकराती और इस टक्कर में वाष्प दाब उत्पन्न होता है।
जब वाष्प की मात्रा अधिक होती है तो वाष्प दाब का मान बहुत अधिक होता है। तो दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि धनात्मक विचलन में वाष्प दाब का मान राउल्ट के नियम से अधिक क्यों प्राप्त होता है। विलय और विलायक, जब हम इन दोनों को मिलाकर विलयन बनाते हैं तो विलयन में इन दोनों पदार्थों के कण उपस्थित होते हैं और यहाँ पर विलय और विलायक के कणों के बीच आकर्षण बल उत्पन्न होता है। यह आकर्षण बल दुर्बल होता है, यह कमजोर होता है, सरलता से टूट जाता है और विलय के अणु विलायक के अणु आज़ाद हो जाते हैं और विलयन में से बाहर निकल जाते हैं। तो यहाँ पर विलय और विलायक के अणुओं की वाष्प की मात्रा अधिक होती और जब वाष्प की मात्रा अधिक होती तो वाष्प के कण विलयन की सतह से टकराकर वाष्प दाब उत्पन्न करते हैं और इस वाष्प दाब का मान अधिक होता है। दोस्तों, विलय और विलायक के अणुओं के बीच का आकर्षण बल दुर्बल होता है और इस दुर्बल बल के कारण ये अणु दूर दूर चले जाते हैं तो विलयन का आयतन बढ़ता है, विलयन के आयतन में वृद्धि होती, मतलब आयतन में परिवर्तन धनात्मक होता है। दोस्तों, जब हम इस प्रकार का विलयन बनाते हैं तो इस विलयन को बनाते समय ऊष्मा ऊर्जा का अवशोषण होता है, मतलब बाहर के वातावरण से विलयन के अंदर ऊष्मा प्रवेश करती, यह विलयन ऊष्मा को अवशोषित करता है। इस तरह की क्रिया को ऊष्मा शोषी क्रिया कहते हैं। अगर विलयन ऊर्जा का अवशोषण करता है तो विलयन की ऊर्जा अधिक हो जाएगी, मतलब विलयन की एंथैल्पी में परिवर्तन धनात्मक होगा। परंतु दोस्तों, अगर हम इन सभी को उल्टा कर देते हैं, मतलब दोनों द्रवों के वाष्प दाब को कम कर देते हैं, आयतन में परिवर्तन को हम ऋणात्मक कर देते हैं, एंथैल्पी में परिवर्तन को ऋणात्मक कर देते हैं और यदि विलय विलायक आकर्षण बलों का मान अधिक होता है, ये बल प्रबल होते हैं, विलय विलय और विलायक विलायक आकर्षण बल दुर्बल होते हैं, तो यह अनादर्श विलयन राउल्ट के नियम से ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करता है।
चलिए इसे भी उदाहरण के द्वारा अच्छी तरह से समझते हैं। दोस्तों, ऋणात्मक विचलन को समझने के लिए सबसे अच्छा उदाहरण क्लोरोफार्म और एसीटोन का विलयन है। दोस्तों, क्लोरोफार्म के अणुओं के बीच में कोई हाइड्रोजन बंध नहीं पाया जाता। इसके अणुओं के बीच का आकर्षण बल दुर्बल होता है। और इसी तरह एसीटोन के अणुओं के बीच में कोई हाइड्रोजन बंध नहीं पाया जाता। इनके अणुओं के बीच का आकर्षण बल दुर्बल होता है। परंतु जब हम इन दोनों द्रवों को मिलाकर विलयन बनाते हैं तो विलयन के अंदर इन दोनों अणुओं के बीच में प्रबल हाइड्रोजन बंध बनता है। एसीटोन के अणु की ऑक्सीजन परमाणु क्लोरोफार्म के हाइड्रोजन परमाणु को आकर्षित करती और यह आकर्षण बल हाइड्रोजन बंध होता है और सभी अंतराण्विक बलों में हाइड्रोजन बंध प्रबल होता है। और दोस्तों, इस प्रबल आकर्षण बल के कारण इन दोनों के अणु विलयन के अंदर से बाहर आसानी से नहीं निकल पाते। यह अणु बाहर निकलना चाहता है, परंतु दूसरा अणु उसे प्रबल बल से आकर्षित करता है और दूसरा अणु बाहर निकलना चाहता है तो पहला अणु उसे प्रबल बल से आकर्षित करता है और इस प्रबल बल के कारण विलय और विलायक के अणु सरलता से विलयन के अंदर से बाहर नहीं जा पाते। तो विलयन की सतह पर बनने वाली वाष्प बहुत कम होती, तो वाष्प दाब कम होता है। दोस्तों, विलय के कणों के बीच का आकर्षण दुर्बल है, विलायक के कणों के बीच का आकर्षण दुर्बल है, परंतु जब हम इन दोनों को मिलाकर विलयन बनाते हैं तो विलय और विलायक के कणों के बीच का आकर्षण बल प्रबल होता है और इस प्रबल आकर्षण बल के कारण विलय और विलायक के अणु सरलता से बाहर नहीं निकल पाते, तो वाष्प बहुत कम बनती और वाष्प दाब कम हो जाता है। और इस प्रबल आकर्षण बल के कारण ये अणु विलय और विलायक के अणु पास पास आ जाते हैं, मतलब विलयन सिकुड़ जाता है, तो विलयन का आयतन कम हो जाता है, मतलब आयतन में परिवर्तन। यहाँ पर ऋणात्मक का मतलब है आयतन में कमी होती। दोस्तों, इस प्रकार का विलयन बनाते समय ऊष्मा ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, मतलब ऊष्माक्षेपी क्रिया होती, तो विलयन की ऊर्जा कम हो जाती। इसका मतलब है विलयन की एंथैल्पी में परिवर्तन डेल्टा एच।
जब किसी सिस्टम से ऊर्जा बाहर निकलती तो उस सिस्टम की ऊर्जा कम हो जाती, डेल्टा एच ऋणात्मक होता है। और दोस्तों यह तो आपको बता दिया कि वाष्प दाब कम होता है। दोस्तों या तो आप अपनी नोटबुक में नोट कर लो या इसका स्क्रीनशॉट ले लो।